हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किन किन बैंकों में अभी आधार UPI registration स्टार्ट हो चुका है। गाइस मैंने अभी कुछ दिन पहले ही एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये बताया था कि आप आधार कार्ड से अपना upi pin कैसे सेट कर सकते हैं, यानी कि जिन लोगों के पास अभी एटीएम कार्ड नहीं है वो कैसे अपना upi pin बनाएंगे आधार कार्ड की मदद से। तो गाइस उस वीडियो पर इतने सारे कमेंट आ रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि फेक वीडियो है, मेरे बैंक में नहीं आया है, मेरे बैंक में नहीं आया है। इसलिए सोचा एक वीडियो बना के आप लोगों को लाइव प्रूफ के साथ दिखा दूँ कि किन किन बैंकों में अभी ये फीचर जो है इनेबल हो चुका है और बाकियों में कब तक होंगे। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि आपको अगर लाइव प्रूफ देखना है तो आपको सिंपली गूगल क्रोम ओपन करना है एंड गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है Armaan ऑलटेक, ठीक है, Armaan ऑलटेक, और आपको इसको सर्च कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है Armaan ऑलटेक यहाँ पे, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपको लिखना है Armaan ऑलटेक और इसको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आधार UPI registration इन बैंकों में शुरू हुआ है। तो कौन कौन से बैंकों में शुरू हुआ है वही आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसका UPI का सेटअप कर सकते हैं, यानी कि एक लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा जिस बैंक जो मेरे पास बैंक अवेलेबल है उसमें आपको दिखाऊंगा कि है कि नहीं आधार UPI registration का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे आएंगे यहाँ पे आपको पहले वाले यहाँ पोस्ट जो दिख रही है आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको इसको कट कर देना है ऊपर के साइड में। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको पूरा डिटेल में बताया है मैंने कि किन किन बैंकों में अभी आधार UPI registration स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे आप ऊपर के साइड में जब स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पूरे डिटेल बताया गया है कि अभी तक किन किन बैंकों में आया है और किन किन बैंकों में कब तक आएगा, ठीक है, और कब npci की जो गाइडलाइंस है वो कब तक की है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नौ बैंक का यहाँ पे लिस्ट मैंने दिया है आपको। यहाँ पे Central Bank of India, Canara Bank, UCO Bank, IndusInd Bank, Cosmos Bank, Kerala Gramin Bank, Karnataka Gramin Bank, Rajasthan State Cooperative Bank, Punjab and Sind Bank में अभी तक ये फीचर आया है। अगर आपका इन बैंकों में से एक है तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको आधार कार्ड का UPI registration करने के लिए आपको सिंपली क्या करना होगा मैं आपको बता दूं। यहाँ पे मैंने वैसे स्टेप बताया है, आप चाहे तो यहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं, लेकिन चलिए फिर मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ कि जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में भी आ चुका है, केनरा बैंक में आ चुका है, यूको बैंक में आ चुका है, ठीक है, और भी नीचे बैंक है। तो मेरे पास अभी अवेलेबल जो है वो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। मैं आपको इसी में दिखाऊंगा। आपको सिंपली क्या करना होगा, आपको अगर आधार कार्ड से UPI registration करना है, आपको आधार कार्ड से अपना upi pin set करना है, तो आपको सिंपली एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है भीम, ठीक है। आपको प्ले स्टोर पे जाना है, प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है भीम, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे भीम सर्च करेंगे, ये भी एक UPI एप्लीकेशन है, जैसे कि पेटीएम, गूगल पे, PhonePe है, वैसे ये भी है।
आपको यहाँ पे दिखेगा भीम, आपको इसको सर्च कर लेना है। जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको भीम एप्लीकेशन मिल जाएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। आपको इस पर क्या करना है, अपने नंबर से रजिस्टर कर लेना है। रन नंबर से रजिस्टर करने के बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना होगा, आपको अपना एक पासकोड बनाना होता है, तो पासकोड बना लेंगे तो इसको ओपन करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे हमने ओपन कर लिया। अब आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। इसमें आपको बता दूं कि आपको क्या करना है, इसमें सबसे पहले अपना बैंक ऐड करना है। बैंक ऐड करने के बाद आपको उसमें चले जाना है अपने बैंक में। ऊपर के साइड में स्लाइड करेंगे तो यहाँ ऊपर दिखेगा। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास पेटीएम पेमेंट्स बैंक है और यहाँ पे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे हमारा जो पेटीएम पेमेंट्स बैंक है यहाँ पे अभी इसमें अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको इसको बैक करूँ। बैक करने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि हम अगर यहाँ पे फॉरगेट upi pin पे करते हैं तो यहाँ पे डायरेक्टली हमसे पूछ रहा है कि आप अपने डेबिट कार्ड का यहाँ पे सिक्स डिजिट यहाँ पे एंटर करें और कब तक वैलिड है वो एंटर करें, ठीक है। यहाँ पे आधार कार्ड का कोई ऑप्शन नहीं दे रहा। लेकिन यहीं पे अगर हम बात करें, यहाँ पे जैसे हमारा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, यहाँ पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे फॉरगेट upi pin पे हमने जब क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइव प्रूफ के साथ कि डेबिट कार्ड और आधार नंबर का ऑप्शन यहाँ पे दिखाया जा रहा है, ठीक है। यानी कि जिन बैंकों का लिस्ट मैंने आपको दिखाया है उन बैंकों में आधार कार्ड से UPI registration करने का ऑप्शन आ चुका है। अब आपको सेटअप कैसे करना है, आपको सिंपली डेबिट कार्ड है नहीं आपके पास तो आधार नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे बोलेगा, पहले यहाँ पे लास्ट का फोर डिजिट मांगता था, लेकिन अभी नए अपडेट के साथ यहाँ पे अपग्रेड हुआ है तो यहाँ पे स्टार्टिंग के छः डिजिट मांगता है, ठीक है। तो आपको आधार कार्ड के अपने स्टार्टिंग के छः डिजिट डाल देना है। आगे का प्रोसेस नहीं करूँगा क्योंकि मुझे अपने UPI जो है फॉरगेट नहीं करना है। आपको आगे का छः डिजिट डालना है। डालने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट करना है। आपके आधार कार्ड का से एक ओटीपी आएगा और आपके बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा, वेरीफाई होगा। वेरीफाई होने के बाद आपको क्या बोलेगा कि आप अपना एक न्यू upi pin सेटअप कर लें, तो आपको अपना एक नया upi pin set कर लेना है। अगर इसके ऊपर आपको प्रॉपर वीडियो देखना है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, चैनल पर आप जाके देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि किन किन बैंकों में अभी तक ये एनेबल हुआ है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आपको गूगल पर सर्च कर लेना है Armaan ऑल टेक, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इस वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने पूरा डिटेल में बताया है और कब तक आएगा, किन किन बैंकों में आएगा, यहाँ पे आप डिटेल में पढ़ सकते हैं आप चाहें तो। तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।